हमारे YouTube channel Sandeep digital hub में आपका हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं अर्जेंट फोटो कुछ ही स्टेप में कैसे बनाएं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले जो फोटो हमें बनानी है उस फोटो पर जाकर के हम राइट क्लिक करेंगे और ओपन विथ पर जा करके एडोब photoshop या जो भी आपके पास photoshop है उस पर ओपन कर लेंगे फोटो को। जैसा कि आप देख रहे हैं फोटो photoshop पे ओपन हो चुकी है। अब सबसे पहले हम फोटो को क्रॉप करते हैं, जिसके लिए क्रॉप टूल का इस्तेमाल करेंगे, जो कि हमारा यहाँ पर है, जहाँ पे कर्सर आपको दिख रहा है। अगर आप चाहते हैं तो शॉर्टकट की इस्तेमाल कर सकते हैं। क्रॉप टूल की शॉर्टकट की होती है सी। सी की किसी सपोर्टिंग की की जरूरत नहीं है सी की प्रेस करने के लिए, आप डायरेक्टली सी प्रेस कर दें। क्रॉप करने के बाद आपको इंटर प्रेस करना है। उसके बाद आपको सिलेक्शन टूल इस्तेमाल करना है। सिलेक्शन टूल आपका यहाँ पर है और अगर आपको चाहिए तो डब्ल्यू की प्रेस कर सकते हैं। अब लेफ्ट क्लिक करते हुए हम फोटो पर आगे बढ़ेंगे। जहां पर हमें बैकग्राउंड चेंज करना है वहां पे हम क्लिक करते हुए चले जाएंगे, आगे बढ़ जाएंगे पूरी बैकग्राउंड पे। इधर थोड़ा कम हुआ है। अब जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे सिलेक्शन टूल कॉलर के ऊपर आ चुका है। इसको हमें पीछे करने के लिए आल्ट की प्रेस करेंगे। उसके बाद पीछे के साइड से अगेन क्लिक कर देंगे। आपका बैकग्राउंड सेलेक्ट है। अब राइट क्लिक करके फिल वाले ऑप्शन पे जाएंगे, जहां पर आपको कलर ऑप्शन मिल जाएगा। आपको जो भी कलर चूज करना है यहाँ पे कलर पे टिक कीजिए और सारे कलर आपके पास हैं। यहाँ से पट्टी के साइड से आप जो भी कलर चाहें वो कलर ले सकते हैं। जैसा कि हमें ये कलर चाहिए, हम इसको ओके करते हैं और अगेन ओके करते हैं। हमारा बैकग्राउंड फिल हो चुका है। अब फोटो पे हमें स्ट्रोक देना है, जिसके लिए हम at a time control A इस्तेमाल करेंगे। कंट्रोल ए से हमारा पूरा का पूरा फोटो सेलेक्ट हो जाएगा। अब राइट क्लिक करके स्ट्रोक वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग पी एक्स कम ज़्यादा कर सकते हैं। हम सेवन पी एक्स कर रहे हैं। इससे आपको लगता है कि आपका बॉर्डर पतला है या मोटा है तो आप अपने अकॉर्डिंग इसे सेवन से टेन या फाइव जो मर्जी आप कर सकते हैं। अब हम ओके कर देंगे। अब राइट क्लिक करते हुए हम डिसलेक्ट कर देंगे। अब फोटो को प्रिंट करने के लिए हम नया पेज ओपन करेंगे, जिसकी शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस एन होती है। अब आपको ए फोर साइज यहाँ पे दिख रहा होगा। अगर आपको यहाँ पे ए फोर साइज नहीं दिख रहा है आपके photoshop पे, तो आप प्रिंट वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ से ए फोर साइज चूज कर लेंगे।
देन आप क्रिएट करेंगे। अब उसके बाद आपको इमेज वाले ऑप्शन पे जाकर के क्लिक करना है। इसके बाद आप मूव टूल का इस्तेमाल करेंगे। मूव टूल हमारा यहाँ पे है, जो एरो के निशान की जैसा बना हुआ है। आप शॉर्टकट की वी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आप लेफ्ट क्लिक को प्रेस करके फोटो को पकड़ करके अनटाइटल्ड वाले पेज पे जाएंगे। ऑटोमेटिक आपका एक पेज ओपन हो जाएगा, जिस पे ला करके हमें क्लिक को छोड़ देना है। अब हमारी फोटो पेज पे आ चुकी है। इसको अब अपने अकॉर्डिंग सेट करने के लिए हम कंट्रोल टी का इस्तेमाल करते हैं, जो कि फोटो को रिसाइज करने के लिए होता है। Control plus T photo resize की शॉर्टकट की है। अब इसके बाद हम इंटर की प्रेस करेंगे। इंटर की प्रेस करने के बाद आपको आल्ट की को प्रेस करना है। आपके पास एक डुप्लीकेट कर्सर और आ जाएगा। अब लेफ्ट क्लिक प्रेस करते हुए आपको फोटो ड्रैग करके दूसरी निकाल लेनी है। इससे आपकी कॉपी फोटो निकल जाएगी। अगेन आपको फोटो निकालनी है, आप लेफ्ट क्लिक प्रेस किए रहें। अब हमें तीन तीन करके ग्रुप में फोटो निकालनी है, तो हम लेफ्ट क्लिक को प्रेस करके सभी फोटो पे एक साथ मूव करा देंगे कर्सर को, जिससे कि सारी फोटो एक साथ हमारी ग्रुप हो जाएंगी। अब अगर हम आल्ट की प्रेस करेंगे तो तीन तीन फोटो एक साथ हमारी निकलेगी, क्योंकि तीन तीन फोटो का हमारे पास ग्रुप हो चुका है। जैसा कि आप देख रहे हैं फोटो हमारी बनके रेडी हो गई है। अब अगर आपको और फोटो की आवश्यकता है तो अब एक बार में पूरी छह फोटो ग्रुप कर सकते हैं। ग्रुप करने के बाद सारी फोटो को एक साथ आल्ट की प्रेस करके आप इसे नीचे की तरफ खींच लें। अब छः छः करके ग्रुप हो जाएंगे। ऐसे करके आप पूरा पेज फिल कर सकते हैं फोटो से, जितनी भी आपको फोटो की जरूरत होगी। फोटो निकालते समय अगर आपको स्पेस में कोई दिक्कत थोड़ी बहुत लगती है, आप एरो की का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिस साइड में आपको फोटो को खींचना है। अब हमारी फोटो रेडी है। हम कंट्रोल प्लस पी का इस्तेमाल करते हुए फोटो को प्रिंट करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं कि अब प्रिंट के लिए प्रिंट विजार्ड खुल गया है। अब हमें क्या करना है, प्रिंट सेटिंग करना है। जो हमारा कलर प्रिंटर है उसके अकॉर्डिंग हमें दो चीज़ें देखनी है। एक तो यहाँ पर जो पेपर है ये ए फोर साइज रहे, क्योंकि हम हम प्रिंटर में ए फोर साइज पेपर ही लगा रहे हैं, और यहाँ पर फोटो पेपर रहे, प्लेन पेपर ना रहे। जैसा कि देख रहे हैं प्लेन पेपर का भी ऑप्शन कभी-कभी रहता है, बाय डिफॉल्ट ही खुला रहता है। इस कंडीशन पे आप क्या करेंगे, यहाँ से चेंज करके आप फोटो पेपर पे कर देंगे तो फोटो पेपर ग्लॉसरी रहे, अदरवाइज फोटो पेपर कुछ भी रहे आपका, बट फोटो पेपर रहे। अब इसके बाद हमें ओके कर देना है और फोटो को प्रिंट कर देना है। जैसा कि देख रहे हैं आप, फोटो हमारी प्रिंट हो रही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।